तो दियर स्टूडंस इस को सॉल्ड करते हैं जो कि एक्वेशन ओफ स्टेट लाइन नॉर्मल फार्म उसके ऊपर बेस्ट है लेकिन इसमें जैसे कि नॉर्मल फार्म में आपको दो चीजों को मालूम होना बहुत जरूरी है कि लेंथ आप नॉर्मल जो कि पी वो मालूम होना चीजों और फिर इस नॉर्मल का एंगल आप इंक्लाइनेशन मालूम होना चीजों मतलब एंगल विचे मेंग्स विद पॉजिटिव डिरेक्शन आप एक्सेस तो यह दोनों चीजों अगर मालूम है तो एक्वेशन आज़ा था यह लाइन एक्वेशन इकाना था और यह ओ एक्स पॉस अल्फा प्लस वाई साइन अल्फा डार इस इक्वाल डूपी जिसको हम बोलते थे नॉर्मल फॉर्म ओव इक्वेशन और इस्टेट लाइट करेक्ट है तो यह दोनों चीजों मुझे मालूम होना चीए एक तो अल्फा और एक पी तो अल्फा को मैं बोलोंगा उस नॉर्मल का एंगल उप इंक्लाइनेशन और पी बोलोंगा उस नॉर्मल का लेंध करेक्ट तो सुडेंट्स अब यहां देखो इस पर्टिकुलर कोश्चन में क्या चीज़ दी हुए इस कोश्चन में रिडाउट कर यह कोश्चन फाइंट एक्वेशन ऑफ स्टेट ला कि जैसे माले यह एक्स वाई प्लेन में यह एक्स और एक्स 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 है और यह लाइन है यह लाइन में जो ट्राइंगल बना रहा है इसका पूरा एरिया मुझे दिया हुआ है इसका मतलब एडिया इसे मैं फार्मूला लगा सकता हूँ मतलब 96 इन्टू रूट्री इस हाफ बेस आपका ओए है तो हाइट आपका ओभी है यह ओए और ओभी अभी अभी गिवन नहीं है और यह एरिया के कॉंसेट से इतना होता है एंट पर्पेंडिकुलर फ्रॉम ओरिजिन टू इट मेक्स एंगल अप 30 डिग्री 30 डिग्री वित पॉजिटिव एक्स एक्सिस अगे यहां पे भी ट्विस्ट आ गया थर्टी डिग्री अंगल तो बना रहा है लेकिन पॉजिट कॉजिटिव डिग्री यह प्रकशनु पॉजिटव ट्रकार म। और हमको जो equation आप state line है उसमें तो ये 60 degree को यूज़ करना पड़ता है तो इसका मतलब जो equation आने वाला है ये answer ऐसा आएगा कि x into cos 60 degree plus y into sin 60 degree that is equal to p cos 60 कितना होता है भया? cos 60 कितना होता है? sin 30 के बरबर होता है मतलब 1 by 2 और sin 60 कितना होता है भया? root 3 by 2 इसका मतलब x plus root 3y that is equal to 2p ये answer होगा हमारा ठीक है? provided इस p का value मालू हो जाए कि angle of inclination alpha मालू है लेकिन अब p यहाँ given नहीं हो इस p को determine कर देंगे तो आपका final answer आजाएगा तो पोड़ाल आप मेरे को इसमें p determine करना है इसलिए questions important हो गया correct है? चलिए p को determine करते हैं तो पी को determine करने के लिए इसी conditions को अप्लाई करना पड़ेगा मतलब ये oa को pk terms में लाना पड़ेगा omi को भी pk terms में लाना पड़ेगा वो हम लातकते हैं चुकि ये normal है मतलब ये perpendicular है मतलब ये 90 degree है तो ये hypotenuse हो जाएगा ये hypotenuse हो जाएगा इस angle के लिए opposite हो जाएगा तो ये जो p है ये इसके लिए adjacent यहां में cost 60 लगा सकता हूँ, cost 60 होता है adjacent by hypotenuse, cost 60 का value कितना आता है बूलो, cost 60 का value 1 by 2 होता है कि 1 by 2 adjacent में इस बार T कि और hypotenuse में ओए तो यहां से मुझे ओए मिल जाएगा ओए कितना मिला तूपी ओए टूपी मिला तो यहां से मुझे 96 into root 3 हाप लूटू तूपी यह मिल गया अब और यहां प्या जाए यह यहां आग है तो यह भी 90 degree है तो इसका मतलब यह अब हाइपो जाएगा और फिर और यहां पर फिर से मैं कॉस्ट 30 लगा दूंगा तो यह हो जाएगा एड्जेसेंड बाइपोटेनियस कॉस्ट 30 कितना आता है गया रूर 3 बाइटू करेक्ट है एड्जेसेंड में 3 आ गया आइपोटेनियस ओ भी आ गया तो यहां से ओ भी लिए टूटी बाइपी कुछ जो ओए है वो भी पिक के टांट में आ गया जो वी है वह भी पिक के टांट में आ गया और फिर हम एकाश्य के लागा कि को टी ट्रमाइन कर लेए हां यह होगया डूटी बाइव रूट 3 यह टू से यह टू कर गया यह रूट 3 इदर आएगा मतलब 962 तरी ड़ी ठीक है, 48 इंटो 3P स्कूर, तो 3 स्कूर इकोल तू, तो यहां से मुझे 3 मिल जाएगा, प्रस माइनस 12, यह कल्कुलेशिन बहुत सिंपल है, तो 3 मिल जाएगा, प्रस माइनस 12, अब पी तो रो लेंथ है, लेंथ अप पर्पेंडिकुलर ग्राउंड फ्रॉंड फ्रॉंड फ् पॉजिटीव होगा, so therefore we should consider P as 12, ठीक है, तो P ड्रॉल जगी थे, तो answer आपका, X प्लस रूप 3Y, that is equal to 12, is our answer, so अब आपने देखा कि, इस question का important क्या था, कि equation of state line in normal form, इसको तो यूज करना है, वाद तक कोई issue नहीं है, लेकिन यहां पे, यह जो angle दिया है, वो positive direction of Y axis है, positive direction of X axis की जरोग परती है, तो वो निकल दाएगा, फिर इसमे equation of state line in normal form में length of normal भी मालूम होना चाहिए, पर length of normal नहीं दिया है, उसको भी यहां निकालना है, and because of that, these questions become important, दिगे रहे?